चीनी की मिठास अब शायद आपकी जीब के साथ साथ आपके दिल को भी लुभाने लगे क्योंकि पियम मोदी की कोशिशों से अब देश में बनी चीनी देश के लिए ही सम्मान की बाद जो बन गई है भारत ने ब्राजील से चीनी उत्पादन में नंबर वन रहने का खिताब अब छीन लिया है चीनी का उत्पादन करने में अब भारत दुनिया में नंबर वन हो गया है यानि सब से उपर है ये बढ़ोत्री भी भारत ने उस दौर में कर दिखाई है जब चीनी के वैश्विक उत्पादन में तकरीबन 4.5 फीजदी यानी 185.9 मिलियन टन की गिरावट आई है और इस गिरावट का आसर ब्राजील पर भी पड़ा है लेकिन भारत में 5 फीजदी से भी ज्यादा की बढ़ोत्री दर्ज की है चीनी के उत्पादन के ये आकड़े अमेरिका की क्रशी विभाग की ओर से जारी किये गए हैं और ये पिछले साल के अक्टूबर महीने से लेकर इस साल के सितंबर महीने तक के है भारत में चीनी का बढ़ने से अब चीन और यूरोप पर हमारी निर्भरता कम हो जाएगी दरसल भारत चीनी का सबसे बड़ा बाजार भी है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के नेत्वत्व में देश दिन दूनी रात चौगनी तरक्की कर रहा है मोदी सरकार की नीतियों की वज़े से अर्थ व्यवस्था के मोर्चे पर भारत नए नए रिकॉर्ड बना रहा है और अब हमने मिठास के उत्पादन में भी ब्राजील के 16 सालों के एकाधिपत्य को तोड़ दिया है